कॉंग्रिस कारेसमिटी का जो आज का बयान है उसमें कॉंग्रिस कारेसमिटी ने दो अप्रेल 2020 की बैठक से और आज तक जो देश के सामने कोरोना की अलग-अलग चुनोतियां और उसके उपाएं हैं उन पर चर्चा की CWC ने मुख्य समस्याओं को पहचान कर उसको चार भागों में बांटा है पहला है कोरोना की रोगताम और इलाज दूसरा है लोगों के लिए आजीविका का साधन तीसरा है आवश्यक वस्त्वों की उपलब्विता को बनाए रखना और चोता है आर्थिक पुनोरोदार यान इन चार समस्याओं के मामले में कुछ महत्वपूर्ण बाते सामने आई हैं COVID-19 के खिलाफ यह लड़ाई राज्य जिला शहर एवं गाम के स्तर पर लड़ी जा रही है इसलिए यह अवश्यक है कि राज्यों को अपनी विश्य स्थितियों इम चुनोतियों के अनुरूप सम चाहिए ने की ऊपर बैठकर केंद्र में बैठकर एक ही नीती और एक ही निर्ण सभी पर एक सिरे से थोपकर लागू करना चाहिए जो वर्तवान में होता दिख रहा है केंद्र सरकार को राज्यों को इस लड़ाई में शशक बनाने के लिए परियात्वितिये सहायता देनी चाहिए जिसकी शुरुवात GST की संपूरण वाकाया राशी राज्यों को लोटा कर तथा उन्हें रिण लेने के लिए ज्यादा वितिये सवकंतरता प्रदान करके की जा सकती है